नमस्कार सभी भाइयों बहनों को। मैं पंडित आशु शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष पश्चिम उत्तर प्रदेश संयुक्त व्यापार मंडल, आज फिर आप सभी के बीच रूबरू हूँ। और एक बहुत बड़ा सवाल हम सब साथी पिछले लंबे समय से देखते चले आ रहे होंगे, सबके मन में भी ये सवाल है कि किसानों का एक अचानक से जत्था आ पहुँचता है दिल्ली के बॉर्डरों पर और वो चारों तरफ से दिल्ली को घेरने की तैयारी कर देते हैं। तो ज़्यादातर साथी जो हमारे हैं वो व्यापारी साथी भी हैं और जो अन्य सामाजिक साथी हैं, उन सबके दिल में ये और दिमाग में ये सवाल है कि आखिर ऐसी क्या समस्या आई जिस समस्या को लेकर किसान जो है इस बड़े प्रदर्शन की स्थिति बना बैठा। तो मैं उन्हीं सब चीज़ों पे अपने कुछ विचार हैं आप सबके बीच में रखना चाह रहा हूँ। तो पहली स्थिति तो ये है कि किसानों की इस समय की बड़ी पीड़ा और बड़ी समस्या क्या है। तो जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ, अभी सरकार ने पिछले लॉकडाउन के दौरान जून जुलाई के अंदर आ, कुछ कानून के अंदर फेरबदल किया, कृषि अध्यादेश के नाम से उन्होंने एक बिल पास किया, अध्यादेश लाए और अध्यादेश लाने के बाद उन्होंने किसानों के तीन चार मूलभूत जो विषय उसके अंदर रखे, उन सब चीज़ों को लेकर ही किसान ये एक आंदोलन की रणनीति बनाकर लगातार, क्योंकि हम देख रहे थे कि जिला स्तर पर भी, तहसील स्तर पर भी लगातार आंदोलन चल रहे थे, परंतु एक अचानक ही ये दस पंद्रह दिन पहले से ही एक बड़ा मूवमेंट पंजाब से शुरू हुआ और वो दिल्ली के बॉर्डर तक आ पहुंचा। दूसरी एक जो चीज़ निकल के आई है वो ये निकल के आई है कि विरोध इसका क्यों हो रहा है। तो विरोध की जहाँ तक मैं बात समझ रहा हूँ उसमें बड़ी संख्या में किसानों का ये कहना है कि सरकार ने अगर हमारे हित की बहुत ज़्यादा परवाह करी है तो एमएसपी लागू क्यों नहीं करा, न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू क्यों नहीं करा। जो हमारी खेती है, चाहे वो गेहूं की खेती हो, चाहे गन्ना हो, चाहे उड़द हो, चाहे वो बाजरा हो, चाहे वो मक्का हो, चाहे वो धान हो, जिस प्रकार की भी खेती फार्मर कर रहा है, किसान कर रहा है, तो उस पर लगातार पहले से ही चीज़ें चलती चली आ रही हैं कि एक समर्थन मूल्य सरकार के द्वारा घोषित किया जाता था और उस समर्थन मूल्य पर ही खरीदारी की जाती थी, उससे कम पे नहीं की जाती थी। अब किसानों का ये कहना है कि भाई सरकार जो लगातार इस बिल को लगातार ला रही है और उसमें हमारे हित की बहुत परवाह है सरकार को, तो एक छोटा सा अमेंडमेंट ये भी कर दे या एक नया कानून इसमें संशोधन करके बना दिया जाए कि एमएसपी लागू कर दिया जाए। तीसरी और जो महत्वपूर्ण बात यह आई है कि किसानों की वर्तमान स्थिति, अब मैं जहाँ तक देख रहा हूँ 2014 से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और अब ये दूसरे राउंड की सरकार चल रही है माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में। और 2019 से जब ये सरकार दोबारा चुनी गई तो उनका एक नारा था कि हम 2022 तक किसानों की आय दुगनी कर देंगे। तो जो दुगनी वाला शब्द है, सरकार का कहना है कि किसानों की आय दुगनी कर देंगे, वहीं सबसे बड़ा सवाल किसानों के सामने ये बना हुआ है कि किसान ये कह रहे हैं कि हमारी इस समय जो मक्का की या जो अन्य चीज़ें हमारी बिकी हैं वो न्यूनतम समर्थन मूल्य अगर किसी चीज़ का एक हज़ार रुपये था तो वो किसानों की स्थिति जो वर्तमान में बिगड़ी हुई है, पाँच पाँच सौ रुपये कुंटल के हिसाब से वो चीज़ें बिकी हैं, फिफ्टी परसेंट का मार्जिन वहाँ किसान को उठाना पड़ा है, नुकसान उठाना पड़ा है। तो वो नुकसान दुगना कैसा भरपाई करेंगे उसकी सरकार, ये समझ में ना किसानों के आ रहा ना हम लोगों के आ रहा। अब बड़ा सवाल ये आता है कि ये आंदोलन पंजाब और haryana से ही क्यों स्टार्ट हुआ, बेसिकली पंजाब से ही क्यों स्टार्ट हुआ? तो मैं जहाँ तक समझ पा रहा हूँ इसकी मेन वजह यह भी हो सकती है कि हमारे देश की आ, में पंजाब जो है एक कृषि की आधारशिला है। सबसे ज़्यादा कृषि का उत्पादन पंजाब और haryana के क्षेत्र से ही होता, कृषि प्रधान राज्य भी उन्हें ही कहा जाता है। उत्तर प्रदेश भी उसी में, पश्चिम उत्तर प्रदेश भी गन्ने की बड़ी बेल्ट है, वो भी लगातार इस आंदोलन में शामिल हो रहे हैं, सहभागिता हो रही है। तो कहीं ना कहीं से तो कोई ना कोई आंदोलन शुरू ही होगा। जब देश की आज़ादी का आंदोलन की बात आई थी तो सरदार भगत सिंह के नेतृत्व में, सुखदेव के नेतृत्व में वो एक टीम थी, पंजाब की ही थी, उनके नेतृत्व में वो आंदोलन शुरू हुए। तो कहीं ना कहीं से तो कोई आंदोलन शुरू होगा ही, परंतु अब जो धीरे धीरे उसकी आग है वो चारों तरफ फैलती जा रही है। अभी उसमें सुनने को मिला है कि उत्तर प्रदेश से पश्चिम उत्तर प्रदेश के भी जो बड़े किसान संगठन है उन्होंने भी गाजीपुर बॉर्डर पे अपना डेरा डाल लिया है। एक दूसरा गुट है वो नोएडा के अंदर बैठा है। कुछ आवाज़ें आ रही हैं कि भरतपुर राजस्थान के भी किसान जो है वो दिल्ली बॉर्डर की तरफ चल रहे हैं। तो चारों तरफ से ये जो घेराबंदी है दिल्ली की, सिंधु बॉर्डर पे बैठे हैं, अटारी बॉर्डर पे बैठे हैं, तो ये जो सब चीज़ें हैं ये सरकार को सहानुभूति की नज़र से देखनी चाहिए, मेरा ये मानना है। किसान देश का अन्नदाता है, किसान देश को एक जो है इस कोरोना काल में भी जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ, जहाँ सब चीज़ें बंद हो चुकी थी, तमाम कारखाने, तमाम दुकानें, तमाम प्रतिष्ठान बंद हो चुके थे, उस स्थिति में भी सब लोग डर रहे थे, तब भी किसान ने अपना फ़र्ज़ निभाया और देश के लोगों को आगे भोजन की व्यवस्था कैसे हो, खाद्यान्न के जो लगातार स्थिति है वो कैसे सुचारू रूप से बनी रहे, तो उसमें किसानों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए मेरा ये निजी मत है कि सरकार को बहुत सहानुभूति के साथ किसानों की बातों को सुनना चाहिए, किसानों की बातों को मानना चाहिए। और एमएसपी, क्योंकि बड़ा जो उनका मुद्दा है वो एमएसपी है, एमएसपी को भी लागू कर देना चाहिए। एक विषय ये आया सरकार के द्वारा कि भाई इसके अंदर जो तमाम चीज़ें हैं उसमें हम लोग किसानों के हित की बात करें तो एमएसपी अगर लागू होके किसान सरकार के पक्ष में चले जाएं तो इससे अच्छा तो सरकार के लिए कुछ हो नहीं सकता। तो मेरा ये निजी मत है कि सरकार को न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू कर देना चाहिए। इससे कम पे अगर कोई खरीदता है तो उसके खिलाफ मुकदमा कायम हो, सरकारी कार्रवाई हो। इन सब की स्थिति किसानों में सरकार के प्रति एक भरोसा पैदा करेगी, ये मेरा मानना है।
अब एमएसपी की जहाँ तक बात आती है, एमएसपी लागू करने ना करने के पीछे सरकार की क्या मंशा है, तो हम लगातार पिछली कुछ 20 साल, 10 साल, 5 साल पहले अगर चीज़ों को देख लें तो मैं ये समझता हूँ कि जो किसानों की जो फसल है जब वो बिकने की स्थिति में आती है, चाहे वो गेहूं हो, चाहे वो मक्का हो, चाहे वो अन्य कोई ऐसी कृषि उत्पादन की चीज़ हो, जब वो एमएसपी के रेटों पे बेचने के लिए वो उन क्रय केंद्रों तक आते थे जो सरकारी बनाए हुए हैं, वहाँ आने के बाद एक प्रक्रिया जो सरकारी अधिकारियों के द्वारा किसानों के साथ की जाती थी कि वहाँ लंबे लंबे कहीं कहीं किलोमीटर लंबी लाइनें लग जाती थी और फिर अधिकारियों के द्वारा किसानों का मानसिक रूप से शोषण किया जाता था कि भाई ये तुम्हारा जो मक्का है ये तो गल गया है, सड़ गया है, कहीं कहीं दिन वहाँ पड़ा रहता था। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए वहाँ किसान इतना प्रताड़ित हो जाता था कि वहीं के जो एजेंट होते थे, वहीं के जो दलाल होते थे प्राइवेट, उनके माध्यम से दो रुपये मंदी, चार रुपये मंदी अपनी चीज़ को बेच के मंदे संदे में एमएसपी से भी कम रेटों पे, और वो अपने पैसे को नगद पाके वहाँ से चला जाता था। और उन्हीं एजेंटों से तालमेल बिठा के गोलमाल करके ये भ्रष्ट अधिकारी और एजेंट दलाल आपस में मिलके किसानों के उस प्रोडक्ट को फिर खरीद के एमएसपी की दर पे ही बेच देते थे और ये खाते में लिख दिया गया कि फला किसान हमें इस रेट में ये बेच के गया है। तो इससे कुल मिला के जो नुकसान है वो किसान का, और जो फायदा है वो उन अधिकारियों का और उन एजेंटों का है। अब मैं ये समझ रहा हूँ कि सरकार की मंशा अगर किसानों के पक्ष में है तो एमएसपी लागू हो, नहीं तो किसान फिर इसी तरह से पछताएगा। और जहां ये सरकार का चल रहा है मामला कि एफडीएम और डीएम स्तर के अधिकारी इसकी जांच करेंगे, वही सब चीज़ों को देखेंगे, किसान उनसे शिकायत कर सकता है, तो ये बहुत हास्यास्पद बात लगती है। जहां तक किसानों को मैं जानता हूं, देहात का किसान इतना भोला होता है, इतना सीधा होता है कि वो एक लेखपाल पटवारी तक के स्तर के अधिकारी से बात नहीं कर पाता। एफडीएम डीएम तो उनकी पहुंच से बहुत बाहर हो जाते हैं। अब एफडीएम डीएम एक कंपनी के एम्प्लॉय की बात सुनेगा, एक गरीब किसान की बात सुनेगा। तो इन सब चीज़ों का मुख्य नुकसान जो है वो किसानों को उठाना पड़ेगा। एमएसपी लागू ना करना सरकार की मंशा पर सवाल खड़े करता है।